कितना भी पकड़ लो फिसलता ज़रूर है, कितना भी पकड़ लो फिसलता ज़रूर है, ये वक्त है साहब बदलता ज़रूर है, ये वक्त है साहब बदलता ज़रूर है। Hello everyone, welcome to channel Hpgk wale। आज हम बात करेंगे हिमाचल प्रदेश के ग्लेशियर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को क्वेश्चन नंबर वन के साथ। आज की वीडियो बहुत खास होने वाली है और इसमें हर क्वेश्चन एक्सप्लेनेशन के साथ दिए जाएंगे और साथ में रिवीजन भी इसी वीडियो में हो जाएगा, तो वीडियो में अंत तक बनिए रह, बने रहिएगा। तो पहला क्वेश्चन है भादल। भादल हिम हिमनद हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? Option A Lahaul Spiti, option B Kinnaur, option C Kangra, option D Chamba. तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी कांगड़ा। कहानी देखते हैं भादल ग्लेशियर की। तो भादल ग्लेशियर जैसे मैंने बताया कांगड़ा जिले में स्थित है। तो ये कहानी कहती है कि कांगड़ा के बड़ा बंगाल क्षेत्र में पीर पंजाल पर्वत श्रेणियों की ढालों पर यह ग्लेशियर स्थित है और इससे भादल नदी को पानी मिलता है। भादल नदी जो रावी नदी की क्या है, सहायक नदी है, बिल्कुल साफ साफ यहाँ पे लिखा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर टू, निम्नलिखित में से कौन सा हिमनद यानी कि ग्लेशियर लाहौल स्पीति की चंद्रा घाटी में स्थित है? Option A Pacha, option B Kulti, option C Shipting, option D ये सभी। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी ये सभी। तो कहानी बहुत सिंपल है। तो इसमें हम बात करते हैं छोटा शिगड़ी, पाचा और शिप्तिंग, समुद्री, बोलूनाग, तापन और दिगकर्मी, ये शिल्ली, ये हिमनद सारे जो है चंद्रा घाटी में स्थित है। तो चंद्रा घाटी कहाँ पे पड़ती है? लाहौल स्पीति जिले के अंदर पड़ती है, ठीक है। तो नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की। तो क्वेश्चन नंबर थ्री बात करता है हिमाचल प्रदेश में सबसे लंबा ग्लेशियर कौन सा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस क्वेश्चन में ऑप्शन है bada Shigdi, option B Miyar, option C Gora, option D Mulkila. Correct answer है ऑप्शन ए बड़ा शिगड़ी ग्लेशियर। ये हिमाचल प्रदेश का सबसे लंबा ग्लेशियर है या हिमनद भी कहते हैं। ग्लेशियर को ही हिंदी में हिमनद कहा जाता है। तो देखिए बड़ा शिगड़ी ग्लेशियर की कहानी क्या बोलती है। ये हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा ग्लेशियर है जो लाहौल स्पीति जिले में स्थित है। ग्लेशियर की लंबाई 25 किलोमीटर है और चौड़ाई 3 किलोमीटर है। यहाँ से क्वेश्चन बनता है लंबाई के ऊपर भी चौड़ाई के ऊपर भी, ठीक है। नाउ इसमें देखते हैं हम इस ग्लेशियर से चंद्रा नदी को भी पानी मिलता है। चंद्रा नदी जो चिनाब नदी की सहायक नदी है, ठीक है। और इस ग्लेशियर से चंद्र झील, चंद्रताल झील भी बनी हुई है। अब देखिए चंद्रताल झील इस ग्लेशियर से बनी हुई है और चंद्रताल झील से ही चंद्रा नदी का उद्गम होता है। I hope आपको कहानी समझ आ गई है जो भी इस डिस्क्रिप्शन में लिखा गया है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। क्वेश्चन नंबर फोर बात करता है निम्नलिखित में से कौन सा हिमनद या ग्लेशियर लाहौल की चंद्रा घाटी में है? Option A bada Shigdi, option B Mulkila, option C Bhadal, option D Dudhoon. Correct answer है ऑप्शन ए bada shigdi. Bada shigdi की बात हमने अभी की, तो दोबारा से क्वेश्चन आया, तो इसमें बात कही जा रही है निम्नलिखित में से कौन सा ग्लेशियर चंद्रा घाटी में स्थित है। तो इन ऑप्शन के अकॉर्डिंग हमारे पास bada shigdi glacier लाहौल स्पीति जिले में, लाहौल स्पीति के चंद्रा घाटी में स्थित है। तो इसमें बात की जाए जो बाकी के तीन ऑप्शन है जिसमें बात की गई है mulkila, भादल और दुधून, ये चंद्रा घाटी में स्थित नहीं है। तो माजरा क्या है इसको देख लेते हैं। देखिए bada shigdi है, gephong glacier है, Chandra glacier है और kulti glacier है। ये जो चार ग्लेशियर है ये चंद्रा घाटी के प्रमुख ग्लेशियर है और इसके अलावा भी कुछ ग्लेशियर है, छोटा शिगड़ी, पाचा, शिप्तिंग, समुद्री और बोलूनाग, तापन, दिंगकर्मी, शिल्ली, ये हिमनद भी जो है चंद्रा चंद्रा घाटी के लाहौल क्षेत्र में स्थित हैं। I hope आपको कहानी समझ आ गई है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे ये जो बाकी के ग्लेशियर है, mulkila वगैरह, भादल वगैरह है ना, बादल की तो बात हमने कर ली। तो नेक्स्ट देखते हैं निम्नलिखित में से कौन सा ग्लेशियर हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा जिले में है। Option A Pacha, option B Kulti, option C Samudri, option D इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो कहानी क्या बोलती है, तो इसमें सिंपल सी कहानी है, हम देखते हैं। पाचा की बात करें, कुल्टी की बात करें और समुद्री की बात करें, ये चंद्रा घाटी के ग्लेशियर है, मैंने अभी प्रीवियस में भी बात की। जबकि हम बात करते हैं भादल ग्लेशियर जो कांगड़ा जिले के बड़ा बंगाल क्षेत्र में पीर पंजाल पर्वत श्रेणियों के ढालों पर स्थित है, जो हमने पहले क्वेश्चन में बात की गई। इससे भादल नदी को पानी मिलता है, भादल नदी जो कि रावी नदी की सहायक नदी है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर होना था इनमें से कोई नहीं, क्योंकि पाचा, कुल्टी और समुद्री कहाँ पर है, चंद्रा घाटी में, ना कि कांगड़ा में, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स पूछता है हिमाचल प्रदेश में ग्लेशियर से बनी झीलें कितनी हैं, ठीक है। एक फैक्ट क्वेश्चन है ये। ऑप्शन ए 200, ऑप्शन बी 230, ऑप्शन सी दो सौ उनतालीस, ऑप्शन डी दो सौ उनचास। करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी दो सौ उनचास। तो सिंपल सा अपना फैक्ट याद रखना है, हिमाचल प्रदेश की दो सौ उनचालीस झीलें ग्लेशियर से बनी हुई हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन। उन्नीस सौ बासठ से लेकर 2001 के बीच ग्लेशियर क्षेत्र में कितनी कमी आई है, ये भी फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है। ऑप्शन ए 2070 वर्ग किलोमीटर, ऑप्शन बी 2000 वर्ग किलोमीटर, ऑप्शन सी 1628 वर्ग किलोमीटर, ऑप्शन डी 1600 वर्ग किलोमीटर या 1600 वर्ग किलोमीटर, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी 1628 वर्ग किलोमीटर। तो ये फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है, डायरेक्ट आप याद कर सकते हो। उन्नीस सौ बासठ से लेकर 2001 के बीच ग्लेशियर क्षेत्र में कितनी कमी आई है, 1600 वर्ग किलोमीटर, ठीक है।
तो यह ना बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट की। लाहौल की चंद्रा घाटी में कौन सा ग्लेशियर नहीं है? Option A Kulti, option B Shilli, option C Dudhoon, option D Ding. इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी दुधून, जो कि कुल्लू जिले में स्थित है। तो कहानी में बात करते हैं, सिंपल सी बात है, कुल्टी कुल्टी की बात करें और दिंग कर्मी की बात करें, डिंग जिसको हम बोल रहे हैं इसको दिंग कर्मी बोलते हैं, ठीक है। दिंग कर्मी हो गया और शिली हो गया, ये जो तीन को तीन है हमारे ऑप्शन के अकॉर्डिंग, ये जो लाहौल स्पीति के चंद्रा घाटी में स्थित हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number nine, the lady of Keylong glacier समुद्र तल से कितनी ऊंचाई पर स्थित है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मतलब वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसका ऑप्शन ए है छः हज़ार इक्यानवे मीटर, ऑप्शन बी छः हज़ार इक्यासी मीटर, ऑप्शन सी छः हज़ार इकहत्तर मीटर, ऑप्शन डी छः हज़ार इकसठ मीटर। तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी छः हज़ार इकसठ मीटर लेडी ऑफ केलोंग की समुद्र तल से ऊंचाई है। तो इसमें हम बात करते हैं डिस्क्रिप्शन की। तो डिस्क्रिप्शन में बात होती है लेडी ऑफ केलोंग जिसकी ऊंचाई छः हज़ार इकसठ मीटर है, ठीक है। ये जो ग्लेशियर है इसका नामकरण हुआ था अंग्रेज़ी महिला के नाम पर। अंग्रेज़ी महिला जिसका नाम था लेडी एल्शनिदे, इसने इसका नाम किया था सौ वर्ष पहले, ठीक है। और बर्फ़ पिघलने के बाद इसकी आकृति महिला जैसी दिखाई देती है, तो इसलिए इसको लेडी ऑफ केलोंग बोला गया है, ठीक है। ना बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, question number question number ten, Mulkila glacier किस क्षेत्र में स्थित है? तो क्वेश्चन नंबर टेन है ये, ठीक है। ऑप्शन ए भागा घाटी, ऑप्शन बी पांगी घाटी, option C Manali, option C Rohru. Correct answer है ऑप्शन ए भागा घाटी में। तो जैसे हम कहानी में बात कर सकते हैं, बिल्कुल सिंपल है, mulkila ग्लेशियर जिसकी ऊंचाई 6478 मीटर है और ये भागा घाटी में स्थित है। इससे भागा नदी को पानी मिलता है जो चिनाब नदी की सहायक नदी है, ठीक है। इसके अलावा देखते हैं हम मिलाग और गगस्तांग, ये भी भागा घाटी के दो प्रमुख ग्लेशियर हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन, हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा ग्लेशियर हिमानी कौन सा है? तो option A Dudhoon glacier, option B Parvati glacier, option C Bada Shigdi glacier, option D Mulkila glacier. Correct answer option C Bada Shigdi glacier. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको हमने रिपीट भी किया है बहुत बार, अलग अलग तरीके से क्वेश्चन हमने बनाया था, ठीक है। तो इसमें देख सकते हैं bada shigdi glacier की हमने बात की, ये सबसे बड़ा ग्लेशियर है, लाहौल स्पीति की चंद्रा घाटी में स्थित है और इस ग्लेशियर की लंबाई 25 किलोमीटर है, साथ में चौड़ाई 3 किलोमीटर है। चंद्रा नदी को इससे पानी मिलता है जो चिनाब नदी की सहायक नदी है, और चंद्रताल झील को भी ये पानी देता है। चंद्रताल झील का निर्माण इसी ग्लेशियर से होता है, ठीक है, हुआ है। ओके, नाउ नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की। समुद्र तल से मुल्किल mulkila हिमनद की ऊंचाई कितनी है, यानी mulkila glacier की बात हो रही है। ऑप्शन ए छः हज़ार चार सौ अठहत्तर मीटर, ऑप्शन बी छः हज़ार पाँच सौ सत्तर मीटर, ऑप्शन सी छः हज़ार तीन सौ पैंतीस मीटर, ऑप्शन डी छः हज़ार छः सौ बयालीस metre. Correct answer option A छः हज़ार चार सौ अठहत्तर मीटर, ठीक है। इसकी बात करें डिस्क्रिप्शन की तो mulkila glacier छः हज़ार चार सौ अठहत्तर मीटर की ऊंचाई पर भागा घाटी में स्थित है। भागा नदी को इससे जल मिलता है जो चिनाब नदी की सहायक नदी है। इसके अलावा मिलाग और गगसांग दो ये ग्लेशियर भी भागा घाटी के प्रमुख ग्लेशियर है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन। बड़ा बंगाल ग्लेशियर से कौन सी नदी का उद्गम होता है? Option A Sutlej, option B Ravi, option C Chenab, option D Yamuna. Correct answer है ऑप्शन बी रावी नदी को बड़ा बंगाल ग्लेशियर से पानी मिलता है। बिल्कुल सीधी लाइन आपने ये याद रखनी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, bada shigdi glacier से किस नदी को पानी मिलता है? ठीक है, option A Ravi, option B Chenab, option D option C Sutlej, option D Beas. Correct answer है ऑप्शन बी चिनाब। कहानी देखते कहानी में क्या हुआ है एग्जैक्टली। तो देखिए, सबसे पहले bada shigdi glacier अपना Chandra घाटी में स्थित है, ठीक है। इससे क्या है, Chandra नदी को पानी मिलता है। अब हमें पता है Chandra नदी चिनाब नदी की सहायक नदी है, ठीक है। अगर Chandra नदी को पानी मिलेगा तो Chandra नदी बाद में टांडी नामक स्थान पर चिनाब नदी में मिल जाती है। तो फिर ऑटोमेटिकली क्या हुआ कि जो Chandra नदी को पानी मिला था वो पानी किसको मिल गया अब, चिनाब नदी को। तो डायरेक्ट क्वेश्चन ये बनाया गया ऑप्शन के अकॉर्डिंग कि bada shigdi glacier से चिनाब नदी को पानी मिलता है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की। दुधोन और Parvati glacier किस जिले में स्थित है? Option A Chamba, option B Kinnaur, option C Kullu, option D Mandi. Option correct answer है ऑप्शन सी कुल्लू। तो कहानी बहुत सिंपल है, एक Dudhoon glacier है, एक Parvati glacier है। Dudhoon glacier कुल्लू जिले में 15 किलोमीटर लंबा है और इस ग्लेशियर से पार्वती नदी को पानी मिलता है। सेम इसी तरह से Parvati glacier है, इसकी भी लंबाई 15 किलोमीटर है और इससे भी पार्वती नदी को पानी मिलता है, ठीक है। ये अपनी इस पे हिमाचल दर्पण में डायरेक्ट इस तरह से दिया हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की। पार्वती नदी को पानी देने वाला mulkila तथा miyaar glacier किस जिले में स्थित है? Option A Kinnaur, option B Kullu, option C Lahaul Spiti, option D Kinnaur. Correct answer है ऑप्शन सी लाहौल स्पीति। बात करते हैं डिस्क्रिप्शन की, तो इसमें कहानी क्या है। mulkila glacier जिसकी ऊंचाई छः हज़ार चार सौ अठहत्तर मीटर है और ये भागा नदी को जल जल देता है। और इसके अलावा मिलाग और गगस्तांग दो भागा घाटी के प्रमुख ग्लेशियर है। वैसे तो ये दोनों ग्लेशियर mulkila ग्लेशियर है और एक miyaar ग्लेशियर है। इसमें अगर हम बात करें mulkila ग्लेशियर की तो ये भागा घाटी में है और अपना miyaar ग्लेशियर ये पतन घाटी में है, ठीक है। तो यहाँ पे miyaar ग्लेशियर देखते हैं पतन घाटी में स्थित है, ये miyaar जलधारा को पानी देता है। इसके अलावा शिल्पा, kulti और नीलकंठ और लिंगर धोकसा ये पतन घाटी के प्रमुख ग्लेशियर है। आई होप आपको ये क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, bada shigdi glacier की चौड़ाई कितनी है? ऑप्शन ए पाँच किलोमीटर, ऑप्शन बी छः किलोमीटर। ये आपका रिवीजन है, ये हमने डिस्क्रिप्शन में बात कर ली है कि कितनी इसकी चौड़ाई है। ऑप्शन सी सात किलोमीटर, ऑप्शन डी तीन kilometre. Correct answer option D तीन किलोमीटर है। तो कहानी बहुत सिंपल बोलती है, bada shigdi glacier जो चंद्रा घाटी में स्थित है, इसकी लंबाई 25 किलोमीटर और चौड़ाई कितनी है, तीन किलोमीटर है। जिससे क्या होता है, इस इस ग्लेशियर से चंद्रा नदी को पानी मिलता है, साथ में इस ग्लेशियर से चंद्रताल झील भी बनी हुई है, ठीक है। नेक्स्ट चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 18 की। क्वेश्चन नंबर 18 है, gephong ग्लेशियर कहाँ स्थित है? Option A Lahaul Spiti, option B Kinnaur, option C Kullu, option D Shimla. Correct answer है ऑप्शन ए लाहौल स्पीति। तो कहानी देखते हैं gephong ग्लेशियर की। gephong ग्लेशियर का नाम देवता gephong के नाम पर पड़ा है। gephong पर्वत चोटी को लाहौल का मणिमहेश कहा जाता है। साथ में इसकी आकृति स्विट्ज़रलैंड के मैटरहॉर्न जैसी दिखती है और मैटरहॉर्न आपका स्विट्ज़रलैंड में एक चोटी है जो आप पिक्चर में अभी देख पा रहे हो, ठीक है। और gephong ग्लेशियर अपने लाहौल स्पीति में कहाँ जैसे हैं, ये चंद्रा घाटी में है, ठीक है। अगला बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 19, Sonapani ग्लेशियर की लंबाई कितनी है? Option A 10 kilometre, option B 11 kilometre, option C 16 kilometre, option D 14 kilometre. Correct answer option B 11 kilometre, ठीक है। Sonapani ग्लेशियर की बात देखते हैं तो Sonapani ग्लेशियर सबसे पहले मैं पता होना चाहिए पतन घाटी में ये स्थित है। तो इस ग्लेशियर को 1906 में बालकर तथा पास्कोई ने पहली बार तथा उन्नीस सौ सत्तावन में भारतीय भूगर्भिक सर्वेक्षण यानी कि जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के क्यूरिन एवं मुंशी ने दूसरी बार इसका सर्वेक्षण किया था। सर्वेक्षण यानी कि सर्वे किया था, ठीक है। ये kulti नाले के पास में स्थित है और kulti कहाँ पर है अपना, लाहौल स्पीति में ही है। तो ये kulti नाले के पास अपना Sonapani ग्लेशियर स्थित है। तो जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की बात करते हैं तो ये 1851 में एस्टेब्लिश हुआ था और इसका जो मुख्यालय है वो कलकत्ता में है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 20 की। क्वेश्चन नंबर 20, ब्यास कुंड ग्लेशियर किस नदी को जल प्रदान करता है? ऑप्शन ए यमुना नदी को, ऑप्शन बी सतलुज नदी को, ऑप्शन सी ब्यास नदी को, ऑप्शन डी रावी नदी को। Correct answer option C Beas नदी को। कहानी देखते हैं, बहुत सिंपल है। ब्यासकुंड ग्लेशियर ब्यास नदी को जल प्रदान करता है। एक लाइन में आपने इसको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number twenty one. Chandranahan glacier Himachal Pradesh के किस जिले में स्थित है? Option A Chamba, option B Lahaul Spiti, option C Shimla, option D Kinnaur. Correct answer option C Shimla. तो चंद्रनाहन ग्लेशियर की बात करें तो यह ग्लेशियर शिमला जिले के रोहड़ू में चांसल चोटी चांसल चोटी पर स्थित है, जिससे पब्बर नदी को जल मिलता है। तो ये ग्लेशियर पब्बर नदी को जल देता है। पब्बर नदी जो यमुना की सहायक नदी है, ठीक है ना। बात करते हैं question number twenty two, Gara glacier Himachal Pradesh के किस जिले में स्थित है? Option A Kullu, option B Kinnaur, option C Kangra, option D Lahaul Spiti. Correct answer option B Kinnaur. Gara glacier हमारा किन्नौर जिले में स्थित है। कहानी बहुत सिंपल है कि गारा ग्लेशियर गारा खड्ड को पानी देता है। गारा खड्ड जो सतलुज का सहायक खड्ड है। आज देखते हैं आज की वीडियो में बस इतना ही। अब हम बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बने रहे, सीखते रहो, बढ़ते रहो Hpgk के साथ। और नई वीडियोस पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो एंड आपको सीधी नई वीडियोस फिर मिलती रहेगी, ठीक है। And thanks for watching.